हाय फ्रेंड, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे और आज मैं fruitcake बनाने जा रही हूँ विद चॉकलेट फ्लेवर के साथ। तो कभी क्या रहता है कि किसी को फ्रूट की फीलिंग्स नहीं पसंद रहती है, उनको खाली डेकोरेशन चाहिए फ्रूट का, तो ये वीडियो आप लोगों के लिए ही है। और मैं पाव के जी के लिए प्रिस्टीन कंपनी का पचास ग्राम प्रीमिक्स ली हूँ चॉकलेट फ्लेवर का। इसमें वनीला फ्लेवर भी आता है, अगर आपके पास वनीला है ना तो उसमें एक चम्मच आप है ना कोका पाउडर डाल देंगे तो वो आपका चॉकलेट फ्लेवर बन जाएगा और टेस्ट में बेस्ट ही रहेगा, कोई इफेक्ट नहीं रहेगा। और उसको मैं चूल्हे पे बेक करी हूँ, खाली पंद्रह मिनट लगा है मुझे, क्योंकि पाव के जी का रहता है तो जल्दी बेक हो जाता है। और पहले ही पाँच दस मिनट में प्री हीट कर देती हूँ, क्योंकि जब कढ़ाई अच्छे से गर्म हो जाती है, हीट हो जाता है ना, तो उसमें है ना जल्दी बेक हो जाता है, नहीं तो थोड़ा और टाइम चले जाएगा। और उसको ठंडा करने के बाद ही मैं डीमोल्ड करी हूँ और उसमें दो लेयर करी हूँ और दोनों लेयर को मैं अच्छे से ही शुगर सिरप से सोक करी हूँ। शुगर सिरप में क्या रहता है, आप पानी ले लो और उसमें एक चम्मच शक्कर डाल दो, वही शुगर सिरप रहता है और उसमें कुछ भी ऐड करना नहीं रहता है। और मैं सौ ग्राम whipping cream ली हूँ, वो भी रेडीमेड आता है, उसमें कुछ भी मिलाना नहीं रहता, खाली आपको व्हिप करना रहेगा। और पचास ग्राम मुझे dark compound लगा है। dark compound को मेल्ट करने के लिए आप है ना फ्रेश क्रीम भी यूज़ कर सकते हैं और whipping cream भी डाल सकते हैं। मैं whipping cream ही डालती हूँ, ये ज़्यादा बेस्ट रहता है क्योंकि ये हमेशा ही अवेलेबल रहता है। और अपनी फाइनल फिनिशिंग है ना आप हमेशा ही पाइपिंग बैग से ही करें। और इस cake की आइसिंग करने में मुझे काफ़ी टाइम लग गया था क्योंकि मेरा स्क्रेपर ही नहीं मिल रहा था, जो मेरा फेवरेट है उस वो नहीं रहता है ना, तो ऐसा लगता है कि मैं फिनिशिंग ही नहीं कर पा रही हूँ। और इस वीडियो में वही मेरे साथ हुआ कि वो स्क्रेपर ढूंढ ढूंढ के मर गई, मिला ही नहीं। और बाकी सारे जो यूज़ करी है ना उससे मेरे को ना हाथ ही नहीं बैठ रहा था, ऐसा लग रहा था, उससे मैं परफेक्ट रहती थी। और जो ओ एच पी शीट का स्क्रेपर आता है ना, वो तो मेरे पास जो अभी यूज़ कर रही हूँ ना, ये नॉर्मल गार्निशिंग वाला है, इसलिए ये है ना क्या थोड़ा नरम रहता है। और जो ओ एच पी शीट का स्क्रेपर आप लेंगे ना, वो थोड़ा इससे हार्ड रहता है। तो मिस्टेक यहाँ पे हो रही थी कि ये स्क्रेपर तो था मेरे पास, लेकिन ये नॉर्मल गार्निशिंग वाला है, इसलिए है ना ये उतना टाइट ही नहीं पकड़ रहा था और फिनिशिंग ही नहीं अच्छे से हो रही थी। फिर उसके बाद मेरे पास एक कार्ड था, जब कभी आप शॉपिंग पे जाते होंगे तो शॉप वाले ना आपको एक कार्ड देते होंगे, वो कार्ड मेरे पास था, उससे इसकी फ़ाइनल फिनिशिंग करी हूँ, तब कहीं जाकर हुआ है इसकी फ़ाइनल फिनिशिंग। तो आप है ना वो कार्ड संभाल कर रखें, आपको मेरी तरह वो यूज़फुल हो सकता है। और ज़रूरी नहीं है कि आप कार्ड भी रखो, आप दो चार स्क्रेपर एक्स्ट्रा रखे ही रहो। और जो मेरा ये स्क्रेपर था ये काफ़ी पहला, जब मैं स्टार्टिंग में ली थी ना उस टाइम में, मैं इसको तो अब यूज़ भी नहीं उतना करती हूँ, जब कभी नहीं मिलता है ना तो इमरजेंसी में ये स्क्रेपर यूज़ करती हूँ, लेकिन जो लाई हूँ वो तो मिल ही नहीं रहा था। बहरहाल काफ़ी दिक्कतों के बाद इसकी फ़ाइनल आइसिंग करी हूँ, ऊपर फिर भी उतना क्लियर नहीं हो रहा था, तो उसके बाद है ना मैं ब्रश से कर दी हूँ। तक टॉप अच्छा नहीं दिखेगा तो cake का लुक नहीं आएगा। वैसे मेरा सारा ये कवर होने वाला था, लेकिन मैं फिर भी ब्रश घुमा दी। मैं बोली कभी बाई चांस लुक ना आया तो मैं बनाने के बाद क्या करूँगी।
और इसमें है ना मैं ये मार्किंग कर रही हूँ कि मुझे कितना वो लगाना है फ्लावर्स और कितना स्ट्रॉबेरी रखना है, इसके लिए मैं कर दी हूँ। आप भी मार्किंग करके करिए तो काफ़ी हेल्पफुल रहता है। और ये मेरा टेन कट स्टार नोजल है जो यूज़ करी हूँ। आप कोई भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि ये फ्लावर्स दिखने ही वाला नहीं है, लेकिन इसके ऊपर स्ट्रॉबेरी रखना है तो आप कोई भी नोजल यूज़ कर सकते हैं। और ये स्ट्रॉबेरी मैं है ना काट कर रख ली हूँ, लेकिन हाँ अगर आपको कस्टमर को देना है और वो टाइम के बाद कट करेंगे ना तो ये सारे फ्रूट को ना आपको न्यूट्रल जेल में कोटिंग करके लगाना रहेगा। लेकिन ये कस्टमर मेरे बाजू के हैं, वो बोले थे कि मुझे न्यूट्रल जेल नहीं चाहिए। मैं उनको बोली थी तो बोले नहीं मुझे उतना टाइम तक नहीं रखना है, आप ऐसे ही बना कर दे दो। तो मैं है ना इसमें नहीं लगाई हूँ, लेकिन आप ज़रूर लगाना, क्योंकि अगर आप ये नहीं लगाएंगे ना तो आपका ये फ्रूट्स काला हो जाएगा थोड़े टाइम के बाद। एक आध घंटे में नहीं होगा, लेकिन थोड़ा टाइम तक रहेगा ना तो काला पड़ने लगेगा, तो इसका लुक नहीं आएगा। तो आपको ये स्टेप ज़रूर फॉलो करना है, भले मैं नहीं करी हूँ। और साइड साइड में भी मैं एक एक दूर दूर पे लगाई हूँ। और इसका लुक तो काफ़ी सुंदर आ रहा था, आप लोग एंड में ज़रूर देखना। अगर आप लोगों को मेरा ये cake पसंद आएगा तो please like share and subscribe ज़रूर करना। और ये रहा मेरे cake का फाइनल लुक, और कमेंट करके तो ज़रूर बताना कि हाँ आप लोगों को अच्छा लगा है कि नहीं। ये मैं जस्ट cake बनाकर इसकी एडिटिंग करके वॉइस ओवर करके अपलोड कर रही हूँ और मेरा cake बनाना पेंडिंग में पड़ा हुआ है, मेरे वीडियो लेट हो रही थी, इसके लिए मैं इमरजेंसी में करी हूँ। आप लोग एक कमेंट कर ही देना कि कैसा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।